बिहारी आलू के जोल की रेसिपी जो कि ये खाने में बहुत ही टेस्टी और बनाने में उससे भी आसान तो चली मिलकर बनाते हैं आलू के जोल की रेसिपी बिहार की फेमस इसके लिए हमें चाहियोंगे आलू और एक चाहियोंगे प्रेशर कुकर उसको बॉइल कर लेना है उसमें आलू को और साथी साथ हमें इसमें मसाले काट लेने हैं जैसे कि प्याज, अद्रक, टमाटर और हरिमिर्चा प्याज हमें दो बड़े लेने हैं, अद्रक हमें एक इंच लेनी है, टमाटर हमें दो बड़े लेने हैं और हरमेच हमें दो से तीन अपने टेस्ट के अकॉर्डेंगा प्ले सकते हो अब हमारे जो है आलू वो उबल के रेडी हो चुके हैं, इनको हम छील लेंगे और रफली इनको काट लेंगे अब एक ले लेनी है कड़ाई, कड़ाई में हम यूज करेंगे सरसो का तेल, सरसो का तेल ही बिहारी आलू को और भी अच्छा टेस्ट देगा इसमें सरसो का तेल ही यूज कीजिएगा अब इसमें हम डाल देंगे जीरा, एक चममच और साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे अद्रग जो हमने चौप करके रखी थी जैसी अद्रग ब्राउन हो जाएगी थोड़ी सी, उसमें हम डाल देंगे हरी मिर्ची और डाल देंगे हम इसमें प्याज, जो की हमने दो बड़े काटके रखे थे अब इसको हम अच्छे से चला लेंगे और इसको थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने का वेट करेंगे और साथी साथ इसमें डाल देंगे हम एक बड़ा चममच नमक का ताकि जो हमारे प्याज है वो अच्छे से पग जाए और थोड़ा कम टाइम लगे इने ब्राउन होने में तो हमने या नमक डाल दिया है अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हींग क्योंकि हींग हमने पहले इसलिए नहीं डाली नहीं तो हींग जल के थोड़ा सा कड़वा टेस देती है इसमें हींग डाल दिये अब ही हम लोग जो प्याज है हमारे वो गुल्डन ब्राउन हो गए है इसमें जाएंगे हमारे बेसिक से मसाले जैसे कि हल्दी पाउडर यह लाल मिर्ची पाउडर यह हमारी जो लाल मिर्ची है वो घर की कुटी हुए थोड़ी दर्दरी है और धनिया पाउडर जाएगा इसमें दो बड़े चम्मच इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसके अंदर हम डाल देंगे अपने टमाटर जो हमने दो काट के रखे थे और फिर से एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारा जो मसाला है वो थोड़ा सा भी खड़ा हुआ है तो हम इसके अंदर एक खलबटे के अंदर तीन से चार लहसुन की कलियां और उसके कूट लेंगे और उसके अंदर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि उसका जो फ्लेवर है वो एनहांस हो जाए और वो टमाटर और प्यास की जो ग्रेवी है हम उसके अंदर डाल देंगे और उसे अच्छे से मिक्स करेंगे एक बार इसे बहुत ही अच्छी खुश्बू और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है अब जो हमने अबाल के आलू रखे थे उन्हें हम कडाई में अगर मोटे मोटे हैं तो उन्हें कडाई में हम कडची की हेल्प से उन्हें चॉप कर लेंगे तो इस हिसाब से हम एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह देखिए हमारा जो आलू का जो कलर है वो बहुत ही अच्छा आ रहा है अब इसमें हम डालेंगे दो बड़ी कटोरी पानी वो भी गरम किया हुआ इसमें ठंडा पानी यूज करेंगे तो फिर हमारे जो आलू है वो जादा देर तक पकेंगे और वो सॉफ्ट हो जाएंगे तो हमें जादा soft आलू नहीं करने है इसलिए हम इसमें गरम पानी डालेंगे इसमें उपर से हमने चुटकी भर काली मिर्चे का पाउडर डाला है अब देखिए पोईलाने का वेट करेंगे और इसके अंदर हम धनिया पत्ती के साथ इसे गार्निश कर देंगे तो यह देखिए जो हमारी आलू की जो सबजी बिहारी आलू की जो सबजी है वो बन के रेडी हो चुकी है खाने में एकदम ला जवाब है इसे आप पूरी पराथे रोटी